SSC CGL 2024 इसकी VACANCY आ गई है, notification out हो गया है। 17,727 वैकेंसीज हैं अप्रॉक्स, बहुत बड़ी संख्या में VACANCY है। एक जबरदस्त सुनहरा अवसर है। इससे संबंधित चैलेंजेस क्या हैं और इस Video में मैं क्या कहने वाला हूं। सबसे पहले दो बातें हैं। फर्स्ट है कि इस पूरे notification को समझना 109 पेजेस में है। ये पढ़ना समझना ही एक चैलेंज है। इस Video का मकसद है शॉर्ट में जो एग्जाम आप देने जा रहे हैं वो एग्जाम में क्या चाहिए, वो क्या है notification, एकदम शॉर्ट में आपके सामने रख देना। आपको मौका मिले आप डिटेल देख लीजिए, लेकिन मैं चाहता हूं कि मैं इतना बता दूं जिससे आपको पूरा का पूरा इसका मैप क्लियर हो जाए। फिर जो जिस कैटेगरी में आते हैं डेप्थ में जाकर के उनका इंफॉर्मेशन वो देख लेंगे। और इसका दूसरा पार्ट है स्टडी प्लान, तो इसको मैं दूसरे Video में बनाऊंगा, इस Video में नहीं, क्योंकि इसमें काफी कुछ है जिस पर ध्यान देना जरूरी है। शायद पढ़ते समय आपका ध्यान न जाए, कई बार इसको समझने में भी दिक्कत होती है, इतने सारे इंफॉर्मेशन हैं। तो मैं सबसे पहले बताऊं आपको, इसमें भी कई भाग होंगे कि कहां पर आपके लिए चांसेस ज्यादा हैं। मैं दिखाऊंगा कहां पर कितना कंपटीशन है, कहां पर आपके लिए चांसेस ज्यादा है, कहां कौन सी चीजें हैं जिसका ध्यान रखना जरूरी है। नया वेबसाइट में अब आप, आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो कुछ नई चीजें भी हैं। तो एक एक करके हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले notification आपने देखा, notification आपने देखा, ये निकला 24 जून को, और 24 जून से 24 जुलाई तक फॉर्म फिलअप किए जा सकेंगे ऑनलाइन। ठीक है, 1 मंथ का पूरा पूरा टाइम है आपके पास। मैं इसमें सिर्फ वही बात करूंगा जहां पर जरूरी है। देखिए, 24 जुलाई रात में 11 बजे तक फॉर्म फिलअप किए जा सकते हैं और फी के लिए एक दिन और ज्यादा दिया गया है अगले दिन तक। ठीक है, इसका जो टीयर 1 एग्जाम है, टीयर 1 एग्जाम है वो सितंबर अक्टूबर में होना है, यानी ये जून का लास्ट है। जुलाई, अगस्त और सितंबर लास्ट मान लीजिए, 3 महीने का टाइम है। 3 महीने में एक बहुत अच्छा प्रिपरेशन संभव है। क्या और कैसे, इसके लिए मैं सेपरेट Video बनाऊंगा। ठीक है, इसमें डिफरेंट एस्पेक्ट पर बात करता हूं। इसका जो टीयर 2 एग्जाम है वो दिसंबर 2024 में है। एग्जाम प्लानिंग भी आप देखेंगे। अब आप आइए, इसमें जो डिफरेंट पोस्ट हैं, पोस्ट को एक नजर देखिए, एक नजर। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि इसमें जो पे लेवल है 4 5 6 7, 4 पे लेवल्स हैं, वो तो आप भी देख लेंगे। टॉप पर लेवल 7 है 44,900 बेसिक पे से लेकर के 1,42,400। जबरदस्त ये जॉब है भाई, किसी का भी ड्रीम होना चाहिए। इसमें टॉप लेवल पर लिखा गया है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, ये ग्रुप बी है। जब ग्रुप्स को आप देखेंगे तो आपको कहीं पर ध्यान जाएगा, ये जो 4 पे लेवल हैं 7 6 5 4, तो 7 एंड 6 ग्रुप बी सर्विसेज के हैं, जस्ट एक एक्सेप्शन है। देखिए सभी ग्रुप बी सर्विसेज हैं, सभी ग्रुप बी सर्विसेज हैं, एक्सेप्शन है ग्रुप सी सर्विसेज जो कि इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स है, यानी इसका सब कुछ टॉप लेवल पर है, सिर्फ ये ग्रुप सी कहलाता है। ठीक है, यानी आप समझ लीजिए कि इंस्पेक्टर ऑफ इनकम टैक्स बनते हैं तो टॉप लेवल पर जाते हैं, ग्रुप को अवॉइड कीजिए ना, डजेंट मैटर। ठीक है, इसलिए मैं इन जनरल बोल रहा हूं ग्रुप बी। तो ये, ये क्या है? ये है लेवल 7 और देखिएगा लेवल 6, दोनों में ग्रुप बी सर्विसेज है, एक एक्सेप्शन के साथ जो ग्रुप सी में इनकम टैक्स इंस्पेक्टर का है। लेकिन इसके बाद लेवल 5 और लेवल 4 सभी के सभी ग्रुप सी सर्विसेज में आते हैं, ग्रुप सी सर्विसेज में आते हैं। ये भी बहुत अच्छे जॉब है। एक समझ गए। एज के बारे में मैं बात करता हूं। एज और एजुकेशनल qualification दोनों का कट ऑफ 1 अगस्त है, बहुत अच्छा है। अभी आप फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, 24 जुलाई तक लास्ट डेट है और 1 अगस्त का कट ऑफ दिया है, बहुत बढ़िया है, शानदार है। तो 1 अगस्त 2024 को आपका एज काउंट होगा और एजुकेशनल qualification भी काउंट होगा। कहने का मतलब आपका, आप यदि अपीयरिंग है, रिजल्ट नहीं निकला है, तो आप फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, लेकिन 1 अगस्त तक फाइनल रिजल्ट पब्लिश हो जाना चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ठीक है, एजेस में आप गौर करेंगे, एजेस में गौर करेंगे कि इसका जो टॉप लेवल है लेवल 7 और लेवल 6, देखिए लोअर एज 18 या 20 है, तो ग्रेजुएशन तो ऐसे भी 20 ईयर से पहले होता नहीं है, तो लोअर जो एज है 18 या 20 मिनिमम है, टू थर्टी ईयर्स है। देखिए लेवल 7 में अप टू 30 है, 18 या 20 से लेके 30 है, 30 है, फर्स्ट अगस्त काउंट होगा, देखिए 30 है। और लेवल 6 इसमें भी 30 तक है। जनरल कैटेगरी बात करें, एक्सेप्शन सिर्फ एक है जिसमें जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर है, ये अलग तरह का पोस्ट है, बताऊंगा। 18 टू 32 है, अदरवाइज समझ लीजिए 18 टू 30 या 20 टू 30 है एज जनरल कैटेगरी के लिए। फिर रिलैक्सेशन है वो अलग बात है। लेकिन आप देखेंगे कि लेवल 5 और लेवल 4 जो है इसमें एज 18 टू 27 है, है ना, ये रिमार्केबल बात है। इस तरह से notification में आपका ध्यान जाना चाहिए कि जो शुरू के लेवल 4 और लेवल 5 के जो पोस्ट हैं उनके लिए एज 18 टू 27 ही है, 30 नहीं है। ठीक है, देखिए 18 टू 27 ही है यहां तक। क्लियर, समझ गए? इसमें ये एक इंपॉर्टेंट बात है जहां पर आपका ध्यान जाना चाहिए था। आइए अब मैं बात करता हूं, इसमें आप देखेंगे मैंने एज के बारे में बात कर लिया थोड़े बहुत चेंजेस के साथ। एज लिमिट और रिलैक्सेशन देख लीजिए जो मैंने कहा अलग-अलग पोस्ट के लिए, ये आप जिस कैटेगरी में आते हैं डिटेल देख लेंगे। एज रिलैक्सेशन इस तरह से है, S C S T O B C ये 5 ईयर्स, ये 3 ईयर्स, पी डब्ल्यू बी डी ये जो है 10 ईयर्स, और अगर वो ओ बी सी के अंदर आते हैं तो 13 ईयर्स। ये एज रिलैक्सेशन है। इसके अलावा एक्स सर्विसमैन और सबों के लिए है अलग-अलग कैटेगरी में। आप ये देखिए विडो के लिए है, ये एक इंपॉर्टेंट बात है, ये अप टू 35 ईयर्स एज है। इसके बाद आइए, ठीक है, ये सबको डिफाइन किया गया है। चलिए देखिए एजुकेशनल qualification, जो पोस्ट दिए गए हैं ना इसमें थोड़ा-थोड़ा डिफरेंस है और इस पर ध्यान देने की जरूरत है। दो तरह के पोस्ट ऐसे हैं, उसमें से एक है जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर, ध्यान दीजिएगा क्योंकि जब एग्जाम का पैटर्न होगा ना डिस्कस करेंगे तो मैं इनका नाम लूंगा। जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर और स्टैटिस्टिकल इन्वेस्टिगेटर ग्रेड 2। सारे पोस्ट में ये दो पोस्ट ऐसे हैं जो रियल में टेक्निकल हैं, मतलब वो पेपर इन्वॉल्व है, यानी स्टैटिस्टिक्स पेपर रहेगा, यानी मेन एग्जाम में जो पेपर 1 पेपर 2 है उसमें पेपर 2 जो है स्टैटिस्टिक्स का होगा, वो सिर्फ इन्हीं दोनों पोस्ट के लिए है। अदरवाइज मेन एग्जाम का यानी कि टीयर 2 एग्जाम का पेपर 2 भूल जाइए, बाकी लोगों के लिए नहीं।
सिर्फ इन दो पोस्ट के लिए है। तो बस पेपर 1 ही बचता है, वहां मैं बात करूंगा, इसलिए यहां डिस्कशन कर दे रहा हूं इसका, ठीक है। तो उसमें पेपर 2 नहीं है, वो इन दोनों पोस्ट के लिए है, ये स्पेशल है, ठीक है। इसके अलावा और भी कई सारी चीजें हैं, बात करता हूं। एजुकेशन qualification में इनके बारे में कहा गया भाई स्टैटिस्टिक्स में आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, और इसमें एक है जिसमें कि आपका इंटर में 60% मार्क्स भी होना चाहिए मैथमेटिक्स में 12th level में, इसमें कहा गया, ठीक है। स्टैटिस्टिक्स ऑनर्स लेकर के जो पढ़ते हैं उनके लिए जबरदस्त पोस्ट है, ठीक है। अब इसमें एक पोस्ट है research assistant in national human right commission. इसमें एसेंशियल qualification तो हर किसी के लिए बैचलर्स डिग्री है ही, वो तो है ही, लेकिन इसमें डिजायरेबल है, डिजायरेबल है कि अगर मिनिमम 1 ईयर रिसर्च एक्सपीरियंस है या फिर डिग्री इन लॉ या ह्यूमन राइट कमीशन में है तो ये डिजायरेबल है। तो सोच लीजिए कभी भी इस तरह का कुछ स्पेशल आता है ना तो वहां पास करना आसान होता है। इस पर मैं डिटेल बात करने वाला हूं, करता हूं, ठीक है। अब आइए बाकी सारे पोस्ट के लिए, बाकी सारे पोस्ट के लिए जस्ट ग्रेजुएशन डिग्री है, ठीक है। मैं एग्जाम पैटर्न पर आता हूं तो आपको समझ में आएगा। ये सब एप्लीकेशन फी ये सब है, ये देख लीजिएगा, इसमें कुछ खास नहीं है, ठीक है। ये पेज पढ़ने का है, पढ़ लीजिएगा। ये सेंटर ऑफ एग्जाम है, इसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। मुझे जो बात करनी है, हाँ यहीं पर मैं डिटेल बात करूंगा एग्जाम पैटर्न जो है। <coughs> तो सुनिए, इसमें जो एग्जाम पैटर्न है वो 2 लेयर में है, टीयर 1 और टीयर 2 एग्जाम, ठीक है। इसका जो, जो एग्जाम है वो टीयर 1 और टीयर 2 एग्जाम का है, ठीक है। टीयर 1 और टीयर 2 एग्जाम है। टीयर 1 इज जस्ट क्वालिफाइंग, इसमें जो मार्क्स आएगा उसका सिलेक्शन से, फाइनल सिलेक्शन से कोई लेना देना नहीं है, बस आप टीयर 2 एग्जाम देने के लिए एलिजिबल हैं, इतना ही माने है। यानी आप टॉप करते हैं तो भी और लास्ट रैंकर होते हैं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है ना, ठीक है। अब आइए देखिए इसका जो टीयर 1 एग्जाम है, सीधी सी बात है उसमें कि 4 सेक्शन है, 25 क्वेश्चंस ईच हैं, मैक्सिमम मार्क्स 50 ईच है, यानी 1 क्वेश्चन 2 मार्क्स का है। देखिए कुल मिलाकर के 1 आवर मिलता है आपको 100 क्वेश्चंस के लिए, यानी 15 मिनट्स ईच मिलता है, लेकिन ये कंपोजिट टाइम है, इसीलिए, इसीलिए कंपोजिट टाइम है 1 आवर। तो आप जो भी क्वेश्चंस आएंगे उसमें एक का समय दूसरे में दे सकते हैं। एक का समय दूसरे में दे सकते हैं का मतलब यह है कि ऑर्डर कुछ भी रहे, अगर वो क्वेश्चन इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन का है, जनरल अवेयरनेस का है, तो वो तो हम जल्दी बना सकेंगे ना। उसका जो समय है वो रीजनिंग और क्वांट मैथ्स में दे सकते हैं। ये 100 क्वेश्चंस 200 मार्क्स का है, 1 आवर टाइम है। स्क्राइब जो यूज करेंगे उनको 20 मिनट्स एक्स्ट्रा है। इसमें आप क्वालिफाई करेंगे, इसका कोर्स दिया हुआ है, देख लीजिए, ठीक है। लेकिन इस हंड्रेड, 100 क्वेश्चंस और 200 मार्क्स इसमें पास करने के बाद आप टीयर 2 के लिए एलिजिबल होंगे, क्वालिफाई घोषित किए जाएंगे, कैटेगरी वाइज आपका रिजल्ट निकलेगा। इस पर आता हूं, डिटेल तो मैं बात करूंगा कि आप पढ़ेंगे कैसे उसमें। अब टीयर 1 तो कह दिया गया, ऑब्जेक्टिव टाइप टीयर 1 भी है, टीयर 2 भी है। इंग्लिश हिंदी दोनों में होता है सिवाय इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन के। अब इंग्लिश पेपर थोड़े ही इसमें होगा हिंदी में, ठीक है। टीयर 2 एग्जाम को जरा देखिए। टीयर 2 एग्जाम में बात करता हूं, एग्जाम पैटर्न की कुछ और भी बातें उस पर भी बात करूंगा, पहले इस पर बात कर लेता हूं। पेपर 1, पेपर 2। पेपर 2 तो समझ लीजिए स्टैटिस्टिक्स का है और वो उन दो पोस्ट के लिए है जिसकी चर्चा मैंने ऊपर की, तो पेपर 2 भूल जाइए, पेपर 1 ही रहा टीयर 2 में, ठीक है। पेपर 1 में दो पार्ट है, सेशन 1 और सेशन 2। सेशन 1 एग्जाम है और जो सेशन 2 है वो टाइपिंग टेस्ट है, टाइपिंग स्किल टेस्ट है। तो अगर स्किल टेस्ट को छोड़ दें, स्किल टेस्ट के लिए अलग से 15 मिनट्स है, दिखाता हूं, मैं समझाना चाहता हूं पैटर्न, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट को एग्जाम का पैटर्न समझने में दिक्कत होती है, तो मैं पैटर्न समझाना चाहता हूं, ठीक है। तो आप गौर कीजिए कि वो उसके लिए अलग से 15 मिनट्स मिलते हैं, ये एक अलग बात है, उसको छोड़ दीजिए, सेशन 2 छोड़ दीजिए। तो सेशन 1 जो है वही आपका एग्जाम है, ये समझ में आया? सेशन 1 ही एग्जाम है। अब सेशन 1 में सेक्शंस हैं, सेक्शन 1, सेक्शन 2, सेक्शन 3।
क्या मायने है, क्या महत्व है, वो सुनिए। सबसे पहले आपका पेपर आएगा, खुलेगा सेक्शन 1, जिसमें 2 पार्ट्स हैं, मॉड्यूल 1, मॉड्यूल 2, यानी मैथमेटिकल एबिलिटीज और रीजनिंग एंड जनरल इंटेलिजेंस। 30-30 क्वेश्चंस होंगे, 60 क्वेश्चंस खुलेंगे, 60 इंटू 3 180 मार्क्स का होगा, समझ गए? और 1 आवर रहेगा, 1 आवर रहेगा। 1 आवर का मतलब 30-30 मिनट्स आपको दोनों के लिए दिया, लेकिन ये कंपोजिट टाइम है। इंटरेस्टिंग है कि जब आपके इस कंप्यूटर स्क्रीन पर खुलेगा तो ये सेक्शन 1 खुलेगा, 1 आवर के बाद ऑटोमेटिकली कट हो जाएगा और इस 1 आवर में ये 2 पेपर आएंगे, तो आप एक का समय दूसरे में दे सकते हैं। लेकिन एग्जाम बोर्ड ने भी बड़ा ध्यान रखा है, इसमें अगर जनरल अवेयरनेस दे देता तो कितना मजा आता है, बताइए, या फिर इंग्लिश सेक्शन दे देता तो कितना अच्छा रहता, लेकिन नहीं, उसको अलग कर दिया। आप जानते हैं कि आपके पास समय नहीं इसमें बचने वाला, नहीं इसमें बचने वाला। फिर भी अगर किसी कारण से किसी का मैथ्स स्ट्रांग हो और वो टाइम सेव कर ले तो रीजनिंग में दे सकता है, और रीजनिंग स्ट्रांग हो तो उसमें टाइम सेव कर ले तो वो मैथ्स में दे सकता है। 3 मार्क्स ईच है। देखिए जो टीयर 1 था उसमें 2 मार्क्स का एक एक क्वेश्चन था और 1/4 नेगेटिव था, 0.5। लेकिन यहां पर 3 मार्क्स का क्वेश्चन है और 1 मार्क नेगेटिव है, तो भाई इसमें नेगेटिव का पार्ट बढ़ गया है। तो बी अलर्ट, सोच समझ करके आपको क्वेश्चन में टिक लगाना होगा, क्योंकि 1/3 नेगेटिव मार्किंग बड़ी नेगेटिव मार्किंग है और इसका बड़ा असर पड़ता है। इसलिए नेगेटिव मार्किंग टीयर 2 एग्जाम में ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है बनस्पत टीयर 1 एग्जाम के। ये मैं एनालाइज करके सब कुछ बता रहा हूं, ये बड़े काम का है, आपको मजा आएगा, समझ में आएगा तो आप एग्जाम के लिए बढ़िया से प्रिपरेशन कर सकेंगे। सेक्शन 1 समझ लीजिए, 1 आवर होगा, ऑटोमेटिकली कट हो जाएगा और तुरंत आपका खुलेगा सेक्शन 2। तो आपने ऊपर गौर किया ना, 30 30 60 क्वेश्चंस हैं, इंटू 3 180 मार्क्स का है, ठीक है। सेक्शन 2, इसमें भी दो पार्ट है, मॉड्यूल 1 मॉड्यूल 2। फिर खुलेगा कंप्यूटर स्क्रीन 1 आवर के लिए और उसमें इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन के साथ जनरल अवेयरनेस है। इसमें आपके पास टाइम का प्रॉब्लम नहीं होगा क्योंकि जनरल अवेयरनेस में 25 क्वेश्चंस हैं, लेकिन English language, language and comprehension इसका पार्ट बहुत बढ़ गया जी। मैथ रीजनिंग दोनों से इंडिविजुअली ज्यादा है। वो फिर, वो 30-30 क्वेश्चन था, ये 45 क्वेश्चन का है। इतना ज्यादा वेटेज होना नहीं चाहिए था, लेकिन है।
इंग्लिश जिनका स्ट्रांग है उसके लिए जबरदस्त फायदे का सौदा है। अब आप सोचिए कि ये टोटल 70 क्वेश्चन हैं, 3 मार्क्स, मतलब इंग्लिश सेक्शन ही 135 मार्क्स का हो जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बड़ा रोल अदा करता है। मैंने हिंदी मीडियम वाले या दूसरे स्टूडेंट के लिए जो नॉन इंग्लिश हैं, ये एक रियल में चैलेंज है, पर ठीक है, है इसको एक्सेप्ट करना है। ये 70 क्वेश्चन इंटू 3, 210 मार्क्स, समझ लीजिए ये 210 मार्क्स और 180 यानी 390 मार्क्स में ही आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा, एक्सेप्ट स्टैटिस्टिक्स वाले को छोड़ के, जिसका कि 200 मार्क्स का एक पेपर स्टैटिस्टिक्स का है, उसका 200 प्लस 390, 590 में बनेगा। बोलिए समझ में आ रहा है? तो उनको छोड़ करके इसी में बनेगा, ठीक है, ये क्लियर। अब जरा देखिए, सेक्शन 2 हो गया, फिर 1 आवर कंप्लीट हुआ और कंप्यूटर स्क्रीन से ऑटोमेटिकली आउट हो जाएगा, 2 आवर्स हो गया, और तुरंत तुरंत अगला सेक्शन खुलेगा सेक्शन 3 का, जिसमें 2 मॉड्यूल्स हैं, मॉड्यूल 1 खुलेगा। लेकिन पहले एक बात कह दूं, मूल रूप में जिसमें मेरिट लिस्ट बनना है एग्जाम कंप्लीट हो चुका, इसी 70 और 60 130 क्वेश्चंस में यानी 390 मार्क्स में आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनना है। यही मेन पेपर है, बाकी क्वालिफाइंग है स्टैटिस्टिक्स को छोड़ करके। अब तो मैप क्लियर। अब सुनिए, इसमें कई सारी चीजें हैं और इसका सिलेक्शन से बड़ा निकट का संबंध है। सेक्शन 3 जब खुलेगा तो वो 15 मिनट्स के लिए खुलेगा। इसमें कंप्यूटर नॉलेज मॉड्यूल है। जानते हैं आप, हर एग्जाम में कंप्यूटर नॉलेज जोड़ा गया है, तो इसमें भी जोड़ा गया है। कंप्यूटर नॉलेज है, इसका पूरा कोर्स लिख दिया गया है, इसलिए आसान है। बैंकिंग एग्जाम में जो होता है वहां कोर्स नहीं लिखा हुआ होता है। यहां पर एसएससी की विशेषता है कि सब कुछ साफ साफ लिखा हुआ होता है, सारे के कोर्स सिलेबस के साथ बढ़िया से लिख दिए गए हैं। तो वो कंप्यूटर सेक्शन जो है ये 20 क्वेश्चंस हैं इनटू 360 मार्क्स के होंगे, बट ये क्वालिफाइंग है। पर ये इतना सीधा नहीं है, मैं बात करता हूं इसमें क्या है। ये जस्ट क्वालिफाइंग है। ये जो ऊपर, ऊपर जो 2 आवर्स का एग्जाम हुआ, उसके बाद फिर ये 15 मिनट्स का हुआ, ठीक है। वो जो 2 आवर्स का एग्जाम हुआ, वो जो क्वालिफाई करेंगे, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स लाएंगे, यानी 30% लिखा गया है आगे कि minimum qualifying marks general category के लिए 30% है, यानी 30% मार्क्स जो लाएंगे उनका ही कॉपी चेक होगा। कॉपी तो होता नहीं, मतलब ये सेक्शन चेक होगा कंप्यूटर नॉलेज।
और उसके बाद इसमें भी 30% यानी 6 क्वेश्चन, यानी कि 18 मार्क्स, 18 मार्क्स जो इसमें लाएँगे, इन जनरल बात कर रहा हूँ, इसमें भी कुछ चीजें हैं, इन जनरल, इन जनरल इसमें जो 18 मार्क्स लाएँगे या 6 क्वेश्चन बनाएँगे वो क्वालिफाई हो गए जनरल कैटेगरी, दूसरे के लिए और ज्यादा कम है, ठीक है। और इसके बाद सेशन 2 होगा, सेशन 1 कंप्लीट, ये एक साथ कंप्लीट हो जाता है, लेकिन सेशन 2 जो है उसमें आपको फिर से वहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होता है। रजिस्ट्रेशन मतलब फिर से खोलना पड़ता है पेज, नया पेज खुलेगा और फिर से आप तैयार होंगे, जैसे कि पहले एग्जाम शुरू हुआ तो था तो तैयार हुए थे, वैसे आप तैयार होंगे। और तब ये शुरू होगा डेटा एंट्री। ये एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, पहले सीएचएसएल में होता था, अब सीजीएल में जोड़ दिया गया। Data entry speed test module है, कंप्यूटर पर होगा, इसमें आपको दिया जाएगा 15 मिनट्स में, 15 मिनट्स में 2000 डिप्रेशंस होने चाहिए और एरर 20% है, 20% एरर तक है, तो मतलब उतना टफ नहीं है, लेकिन फिर भी एक इंपॉर्टेंट सेक्शन है और जनरल कैटेगरी के लिए, दूसरे के लिए और भी ज्यादा रिलैक्सेशन है। ये भी क्वालिफाइंग है, समझ गए। इसके बाद ये भी क्वालिफाइंग, ये दोनों ही क्वालिफाइंग हैं, लेकिन अभी बात कंप्लीट नहीं हुई। जनरल जो सीट्स हैं, जनरल जो पोस्ट हैं, उनके लिए ये दोनों क्वालिफाइंग हैं नहीं, सबके लिए क्वालिफाइंग हैं, लेकिन जो मैंने कहा 30% वाला और ये ट्वेंटी, 20% एरर इसमें और 2000 डिप्रेशंस कहा गया, ये इन जनरल कहा गया सारे पोस्ट के लिए। पर एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि पोस्ट के बारे में वहाँ वर्णन है कि जो डिफरेंट पोस्ट हैं उसमें कुछ पोस्ट ऐसे हैं जिसमें कंप्यूटर का बड़ा महत्व है, लिखा हुआ है उन पोस्ट का नाम, और कुछ पोस्ट ऐसे हैं जिनमें डेटा एंट्री का बड़ा महत्व है। अब सुन लीजिए, ऐसे पोस्ट का लिस्ट दिया हुआ है। तो जिनमें कंप्यूटर का बड़ा महत्व है उसमें हायर स्टैंडर्ड होगा, क्वालिफाइंग ही रहेगा, क्वालिफाई करने के लिए हायर स्टैंडर्ड होगा। जनरल के लिए क्या है, जनरल सारे पोस्ट के लिए क्या है, 30%, उसमें कितना होगा लिखा हुआ नहीं है, लेकिन वो हायर रहेगा और उस लेवल पर क्वालिफाई करना पड़ेगा, यानी कंप्यूटर के बारे में उनको ज्यादा जानकारी चाहिए। समझ लीजिए एक तरह से डिप्लोमा का कोर्स अगर वो किए हुए हैं तो वो उनके लिए बड़ी सुविधा होगी, और यहाँ पर जस्ट क्वालिफाई करना पड़ेगा। लेकिन कुछ पोस्ट ऐसे हैं जिसमें डेटा एंट्री का बड़ा महत्व है, तो उनको यहाँ पर तो जनरल जैसे पास करते हैं वही वाला रहेगा, लेकिन यहाँ पर हायर रहेगा, यानी एरर परसेंटेज कम हो जाएगा, डिप्रेशंस बढ़ जाएँगे, उतना लाना पड़ेगा, कितना ये कहा नहीं गया है, पर हायर तय होंगे, पर वो क्वालिफाई करने के बाद इससे ज्यादा फिर महत्व इनका नहीं रहेगा। ये इंपॉर्टेंट बात है। बोलिए, ये बात समझ में आई? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब मैं ये कहना चाहता हूँ कंपटीशन कहां ज्यादा होता है? जहां किसी तरह का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं होता, यानी जितने रेस्ट्रिक्शंस हैं यहां पर, उन रेस्ट्रिक्शंस में कंपटीशन कम हो जाता है। पर इनसे भी बढ़ के कुछ बातें हैं, बहुत सारे पोस्ट हैं जिनका नाम दिया हुआ है, देख लीजिएगा उसको, ठीक है, मैं उसके डिटेल में नहीं जाता हूं, देख लीजिएगा। उनके लिए फिजिकल मेडिकल स्टैंडर्ड जरूरी है, तो वो फिजिकल और मेडिकल स्टैंडर्ड होने की वजह से सेंट्रल एक्साइज इंस्पेक्टर और बहुत सारे पोस्ट हैं उनके लिए उसको पास करना आसान हो जाता है। तो आप देख लीजिएगा कि वो फिजिकल और मेडिकल स्टैंडर्ड आप पूरा करते हैं कि नहीं। वो पूरा कर लेंगे तो समझ लीजिए कंपटीशन आधा हो जाएगा। और, और उनमें से कुछ पोस्ट ऐसे हैं जिसमें इसके लिए हायर स्टैंडर्ड है तो वो और आसान हो जाएगा। कुछ पोस्ट ऐसे हैं जिनमें डेटा एंट्री में हायर स्टैंडर्ड है क्वालिफाइंग, वो और आसान हो जाएगा। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। जनरली क्या होता है, टेक्निकल चीजों से हम भागते हैं, डर लगता है। सच ये है कि कंपटीशन जो जनरल कंपटीशन है, यानी कि मैंने जो शुरू में जो पोस्ट कहा है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, सबसे ज्यादा टफ कंपटीशन वहां है लेवल 7, पे लेवल 7 में। इवन पे लेवल 4 जो बोले हैं वहां पर भी जो जनरल सीट्स होगा वहां पर कंपटीशन जबरदस्त होगा, बहुत जबरदस्त होगा। लेकिन जिस किसी को भी कोई भी टेक्निकल एडवांटेज नजर आता है, जिस कैटेगरी में वो आते हैं उस कैटेगरी में पास करना आसान है। मेरे ख्याल से सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। नए वेबसाइट पर करना है तो पहले क्या होता था, फोटो चिपका देते थे। नहीं, जैसे आप आधार कार्ड के लिए जाते हैं, वेरिफिकेशन होता है ना, वहीं पर आपका फोटो लिया जाता है सामने। वैसे ही जब आप फॉर्म फिलअप करेंगे तो वहीं पर कैमरा, वेबकैम हो या जो भी हो, उससे आपका फोटो लिया जाएगा। सिग्नेचर स्कैन होगा, उसका भी एक साइज है। ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। कैमरा में पूरी क्लियरिटी होनी चाहिए। इसमें एक इंपॉर्टेंट बात यह कही गई है, इंपॉर्टेंट है कि जो कैमरा है उसमें आपको चश्मा नहीं पहनना है, टोपी नहीं पहनना है फोटो में, और कैमरा सीधा स्ट्रेट जो सर्कल है उसके अंदर आपका साफ फोटो आना चाहिए। तो बहुत सारी चीजें हैं, वेग नहीं होना चाहिए, आउटर एरिया से बाहर नहीं चले जाने चाहिए। पर इसमें दिक्कत यह कि चश्मा उतार लीजिए, भाई चश्मा उतार लेंगे तो दिखेगा कैसे, यानी आप अपने से फोटो नहीं ले सकते फिर।
अपने से देखेगा नहीं, पावर है तो दिखेगा कैसे, चश्मा उतारेंगे तो, यानी कोई और आपका फोटो ले ताकि फोटो उस स्पेसिफाइड प्लेस पर सही ढंग से आए। ये इंपॉर्टेंट बातें हैं, लिखा हुआ है कि अदरवाइज विल बी रिजेक्टेड। तो सिग्नेचर और फोटो तो हमेशा से इंपॉर्टेंट होता है। चूंकि ये टेक्निकल एस्पेक्ट जोड़ दिया गया है, फोटो पहले से खींचा हुआ होता था तो साफ रहता था, सही ढंग से सोचना नहीं था, डाल देते थे। अब ये दिक्कत है कि वहां पर लिया जाना है। आप जानते हैं आधार कार्ड का वेरिफिकेशन में कई बार होता है गड़बड़ हो जाता है तो दोबारा वो लेते हैं, ठीक है। तो यहां पर आपको अलर्ट होकर के लेना होगा, उसमें ऑप्शन रहेगा, ठीक है, लेकिन जब ओके हो जाएगा तो फिर ढंग से उसको लेना है। बोलिए, ये समझ में आया? मैंने सारी चीजों का डिस्कशन कर दिया, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इसका स्टडी प्लान। शॉर्ट में मैंने सब कुछ बता दिया, आपको समझ में आ गया होगा। डिटेल में आप जहां जहां जो जानकारी आपके लिए ज्यादा जरूरी है उसको पढ़ लीजिएगा। मैं स्टडी प्लान बनाने जा रहा हूं 3 महीने के लिए, जबरदस्त स्टडी प्लान। मैं खुद भी लाइव क्लासेस अगर संभव हुआ तो ठीक, नहीं तो मैं वीडियो दूंगा और वो वीडियो स्पेसिफिक होगा SSC CGL के लिए। ओके, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें मैं डिटेल स्टडी प्लान पर बात करूंगा SSC CGL 2024 के लिए, जिससे कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाए। Okay, all the best, bye.